नमस्ते दोस्तों, मैं पंकज गेडाम टीम इन्फोसेक हिंदी की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि Two Factor Authentication क्या होता है। इस वीडियो में थोड़े भारी कठिन शब्द आने वाले हैं, लेकिन आप टेंशन मत लीजिए। मैं मेरे तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपको आसान भाषा में इसे समझा सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जानते हैं क्या होता है two factor authentication. Two factor authentication समझने के लिए हमें समझना होगा आइडेंटिफिकेशन और ऑथेंटिकेशन क्या होता है। इसे समझने के लिए दो उदाहरण लेते हैं। पहला उदाहरण प्रैक्टिकल लाइफ का लेते हैं, जिसमें राहुल होटल में चेक इन करने के लिए आता है। उसने पहले ही होटल में कमरा बुक किया होता है। रिसेप्शन काउंटर पर पहुंचने पर राहुल बोलता है, मेरा नाम राहुल गुप्ता है, मैंने तीन दिन के लिए कमरा बुक किया है। राहुल के नाम बताने के प्रोसेस को, यानी अपनी आइडेंटिटी क्लेम करने के प्रोसेस को आइडेंटिफिकेशन कहते हैं। आप जो है उसको बताना यानी आइडेंटिफिकेशन। अब रिसेप्शनिस्ट बोलता है, ठीक है सर, आप मुझे प्लीज़ आपका आईडी प्रूफ बताइए। रिसेप्शनिस्ट अब राहुल का आईडी प्रूफ देखकर वेरीफाई करता है बताया गया नाम सही है कि नहीं। ये रिसेप्शनिस्ट ने जो आइडेंटिटी वेरीफाई करने की जो प्रोसेस की है उसको बोलते हैं ऑथेंटिकेशन। यानी ऑथेंटिकेशन का मतलब हुआ वेरिफिकेशन ऑफ आइडेंटिटी। अब इसे और अच्छे से समझने के लिए दूसरा उदाहरण लेते हैं डिजिटल दुनिया का। मान लीजिए मुझे अपने जीमेल पर लॉगिन करना है, तो मैं क्या करता हूँ, जीमेल ओपन करता हूँ और यूज़र नेम की जगह अपना ईमेल आईडी यानी जीमेल का आईडी लिखता हूँ और जीमेल को बोलता हूँ, भाई मैं पंकज गेडाम हूँ और यह है मेरा जीमेल का ईमेल आईडी। इस यूनिकली आइडेंटिटी क्लेम करने की प्रोसेस को आइडेंटिफिकेशन कहते हैं, यानी आप जो है उसको बोलना। अब जीमेल क्या बोलता है, ठीक है तू है पंकज गेडाम तो प्रूव कर, यानी इस आईडी का password बता। अब मैं password लिखकर एंटर करता हूँ। इसके बाद जीमेल यूज़र आईडी और password को बैकएंड में वेरीफाई करता है, यानी हमने जो आइडेंटिटी बताई है उसको वेरीफाई करता है। इस आइडेंटिटी वेरीफाई करने के प्रोसेस को बोलते हैं ऑथेंटिकेशन। दोस्तों, ऑथेंटिकेशन का कंसेप्ट आपने अभी जो देखा उसे बोलते हैं सिंपल ऑथेंटिकेशन, यानी एक बार ऑथेंटिकेशन के प्रोसेस को करना। लेकिन Two Factor Authentication में ये जो ऑथेंटिकेशन की प्रोसेस है वो दो बार होती है, वो भी अलग-अलग फैक्टर्स के साथ। फैक्टर्स तीन प्रकार के होते हैं। समथिंग you know, जो आपको पता है, आपको याद है, जैसे आपका password या पिन।
समथिंग यू हैव जो आपके पास फिजिकली है, जैसे स्मार्ट कार्ड, पेन ड्राइव में डिजिटल सिग्नेचर या ATM card. Something you are जो आप है, यानी आपके बायोमेट्रिक पैरामीटर्स, जैसे आपका फिंगरप्रिंट, आवाज़, रेटिना या फेस। Two factor authentication में इन तीन फैक्टर में से दो अलग फैक्टर्स ऑथेंटिकेशन के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। उदाहरण के लिए, अगर आपने किसी वेबसाइट पर Two factor authentication एक्टिवेट किया है तो आपको लॉगिन करते वक्त यूज़र नेम और password तो डालना ही होगा, लेकिन उसके साथ-साथ आपको आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा, वो भी आपको डालना होगा लॉगिन कंप्लीट करने के लिए। अभी इस केस में आपने समथिंग you know और समथिंग यू हैव इन दो फैक्टर्स में से एक एक फैक्टर्स ऑथेंटिकेशन के लिए लिया है। समथिंग you know में से आपने password लिया है और समथिंग यू हैव में से आपने आपके पास जो फिजिकल डिवाइस मोबाइल है उस पर का ओटीपी लिया है। Two factor authentication के लिए दोनों भी फैक्टर्स की कैटेगरी अलग होना ज़रूरी है। अगर आपको लगता है कि ऑथेंटिकेशन के लिए समथिंग you know factor में से password को दो बार रखते हैं, यानी लॉगिन करने के लिए दो अलग-अलग password एंटर करने होंगे, तो वह Two factor authentication नहीं होगा। Two factor authentication के लिए आपको दो अलग-अलग फैक्टर्स की कैटेगरी लेना ज़रूरी है। Two factor authentication का इस्तेमाल करने से आपका अकाउंट हैक होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम हो जाती है, क्योंकि अगर किसी को आपका यूज़र नेम और password मिल भी जाता है तो वह आपके अकाउंट में लॉगिन नहीं कर पाएगा, क्योंकि उसे लॉगिन करने के लिए ओटीपी की भी ज़रूरत रहेगी, जो कि सिर्फ आपके मोबाइल पे ही आने वाला है। इस तरह Two factor authentication आपके online accounts को डबल प्रोटेक्शन मुहैया कराता है। इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि आपके जितने भी online accounts है उसमें Two factor authentication का सेटिंग इनेबल कर लीजिए और अपने online accounts को हैकिंग से प्रोटेक्ट कीजिए। मैं आने वाले वीडियोस में यही Two factor authentication का सेटिंग अलग-अलग online accounts में कैसे करना है ये आपको बताऊंगा। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया लाल बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को भी दबाइए, जिससे हमारे चैनल के आने वाले वीडियोस आपको निरंतर मिलते रहेंगे। इसी के साथ अलविदा लेते हैं। याद रखें, कहीं भी क्लिक करने के पहले सोचें और साइबर सुरक्षित रहे। धन्यवाद। जय हिंद।